Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बनाने वाले हैं। आप देखिए बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से हमने इसे बनाया हुआ है। यहाँ से आप इसे खींच के इस तरह से इकट्ठा कर सकते हैं। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका मैंने बनाने का इसे बताया हुआ है आपको। बहुत आसानी से बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। मेजरमेंट चार्ट मैंने दी है, इतना ईजी है, बहुत आसानी से आप बना लेंगे। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके की ये ड्रेस है। इस तरह से हमें यहाँ पे दोनों हाथ डालना है और उसके बाद ही हम गले पे बांध देंगे डोरी। ये देखें, ये इस तरह से हमारी बन जाएगी। और फिर हमें यहाँ पे इनकी जो घेर है वो सेट कर लेनी है। ये इस तरह से पीछे से पूरा कवर हो जाए जिससे, और ये घेर को सेट करके आप इसी डोरी की हेल्प से इनकी घेर भी बांध सकते हैं। तो ये मैं डोरी को इस तरह से करके और फिर फ्रंट पे ले आऊँगी और इसी की हेल्प से हम यहाँ पे इनकी घेर भी बांध देंगे। आप बहुत बड़ी डोरी मत बनाइए, थोड़ी छोटी ही बनाइए जिससे ये फ्लावर जब आए तो हमारे देख के अच्छे लगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा फ्लावर आएगा। अभी कैमरे की सेटिंग चेंज करनी हो तो आपको अच्छे से ये ड्रेस समझ में आएगी। और ये हो गया इसके साथ मैचिंग की कैप। तो चलिए सेटिंग चेंज करके फिर दिखाती हूँ आपको, पूरी व्यू आएगा अच्छा सा। ये देखिए आपने यहाँ पे कान्हा जी को पोशाक पहना दी है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। आप चाहें तो इसका ये जो एक फ्लावर है आप यहाँ पे भी बना के लगा सकते हैं, ये और भी सुंदर लगेगी देखने में। तो आप इसे इजीली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। मैं भी देखूंगी तो मैं यहाँ पे एक फ्लावर अपना बना के लगा लूंगी। फ्लावर बनाना आपको आगे वीडियो में बताया हुआ है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। सभी साइज के लिए आप इजीली बना सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे येलो और व्हाइट दो कलर का ऊन लिया हुआ है, साथ में हमने यहाँ पे टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। सबसे पहले हम येलो कलर से ही स्टार्ट करेंगे। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका आपको बताने वाली हूँ। ये हमने यहाँ पे देखें इस तरह से ऐसे करके एक हमने यहाँ पे लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और इसे हम टाइट करेंगे थोड़ा, इतना टाइट कि हुक हमारी आसानी से सरकती रहे। यहाँ पे अब हमें देखें इस तरह से एक दो तीन चार, चार चेन हमने बनाई। अब देखिए पहली चेन में डालना है और डालने के बाद हमें इसे ज्वाइंट कर लेना है। ये देखें इस तरह से डाल दिया हमने। डालने के बाद यहाँ से हम उनको निकालेंगे और ज्वाइंट कर देंगे। अब हमें यहाँ पे देखिए इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हमने यहाँ पे चेन बनाई और यही जो छोटा सा हमने सर्कल बनाया है इसी में डालना है और इस तरह से ज्वाइंट करना है। फिर यहाँ पे हमें वही चीज़ करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमने यहाँ पे आठ चेन बनाई, इसी सर्कल में डाल के हम इसे ज्वाइंट करेंगे। फिर वही चीज़ करना है हमें, ये देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये देखें यहीं पे हमें डाल के ज्वाइंट करना है। आप आठ की जगह पे यहाँ पे अपना छः छः भी बना सकते हैं और चार चार भी बना सकते हैं, तो आपका छोटा फ्लावर बनेगा। इसी तरह मैं यहाँ पे तीन चार बार करूंगी तो हमारा ये फ्लावर कंप्लीट होगा। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए मैंने यहाँ पे ये दो दो चार, दो छः, एक सात सात बार बना लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से अपनी चेन को लंबा कर लेना है। ये ऐसे करके लंबी सी चेन हम बना देंगे, ये इस तरह से। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसे थोड़ा लंबा करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतनी लंबी सी ये चेन बनाई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखें एक दो तीन चार, चौथी जो चेन है इसमें हम इसे ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से हमने ज्वाइंट किया और ज्वाइंट करने के बाद इधर भी हम अपना सेम फ्लावर बनाएंगे। तो इधर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन बना के और यहाँ पे डाल के हमें इसे ज्वाइंट कर देना है इस तरह से। ऐसे ही करके हम अपने सर्कल में बना लेंगे टोटल छः बार और एक बार हमने बना दिया है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा हो गया है। अब हमें यहाँ पे नॉट लगा के इसे कट करना है। तो सिंपल सी जब नॉट लगाना हो तो आप इस तरह से एक चेन बनाइए, इसे थोड़ा सा लंबा करके और कट कर दीजिए। ये देखिए इस तरह से ये आपका यहाँ पे बन गया है। अब ये जो ऊन आपका निकल के आ रहा है इसे आप वहीं से नहीं कट कर सकते, ये नहीं कि आप तुरंत आप कट कर दें इसे, ऐसा नहीं करना है। थोड़ा सा इधर हम इसे फंसा के आगे निकालेंगे और उसके बाद आप इसे कट कर सकते हैं। तो ये हमने खींच के निकाल लेना है इस तरह से। ये देखिए निकाल दिया। अब आप इसे पास से कट कर सकते हैं। अगर आप वहीं पे पास से कट करेंगे तो आपकी बुनाई जो है वो खुलने लगेगी। तो ये हमने कट कर दिया, बहुत अच्छी सी हमारी फिनिशिंग आ गई है। ये हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए हमारा हो गया है। अब आप किसी भी साइज के लिए बनाइए, आपको सेम इसी तरह से इसे बनाना है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, डबल क्रोशिया बुननी है। तो हम यहाँ पे बनाएंगे पाँच नंबर के कान्हा के लिए। तो देखिए मैं पाँच नंबर के लिए बत्तीस डबल क्रोशिया यहाँ पे बुनूंगी। चलिए बुनती हूँ, फिर सभी साइज में आपको बताऊंगी कि कैसे बनाना है। तो बस सिंपली आपको क्या करना है, ये देखिए कहीं भी आपको चेन में नहीं डालना है, ऐसे ही अपने हुक के ऊपर रखिए इसे और रखने के बाद यहाँ से ऊन को लेना है ऐसे करके और इसे हमें ऐसे फंसा लेना है। ये हमने यहाँ पे देखें फंसा लिया है। अब हम यहाँ पे एक और ये दो, दो चेन बनाएंगे और यहाँ पे हम अपनी डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करेंगे। तो जो हमने ये चेन बनाई है अपनी दो, इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। तो हमें यहाँ पे टोटल अपनी बत्तीस डबल क्रोशिया बनानी है। एक हमारी बन गई है, इकतीस और हम यहाँ पे बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से किया और यहाँ पे हमें डालना है। और ये देखिए ये व्हाइट वाला भी मैंने अपनी चेन के साथ पकड़ लिया है, जिसे जब हम बुने तो इसी में हमारा ये हाइड होता चला जाएगा, तो आपकी बुनाई जो है वो खुलेगी नहीं। पहली रो आपको किसी भी साइज में बना रहे हैं, ढीली ढीली बुननी है। ये हमने यहाँ पे देखें हमारी दो डबल क्रोशिया हो गई। फिर हमने इस तरह से डाला, डालने के बाद उनको निकाला, एकदम हल्के हाथों बुन रही हूँ, ढीली है एकदम, ये नहीं कि आप टाइट टाइट बुन दें, पहली रो हमारी ढीली रहेगी। देखिए हमारी तीन डबल क्रोशिया हो गई, ये हमारी चार हो गई, ये हमारी यहाँ से जब ऊन हम निकाल रहे हैं तो यही चीज़ हमें ढीला रखना है, उसके बाद आप नॉर्मल बुन सकते हैं। ये देखिए पाँच हो गया, ये हमारा छः हो गया, इसलिए हम इसे ढीला रख रहे हैं जिससे ये आसानी से सरके और गले पे कंफर्टेबल रहे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी टोटल इसे पूरा बत्तीस करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। हमने यहाँ पे देखिए अपनी ये टोटल पूरी बत्तीस डबल क्रोशिया बुन दी है। अब हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने एक और दो दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ देखिए फ़र्स्ट चेन से इस तरह से डबल क्रोशिया बुन देना है। सभी चेन में सिर्फ़ एक एक बार हम डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो चलिए बुनती हूँ और अपना हम ये रो कंप्लीट करते हैं। फिर नेक्स्ट रो में आपको बताऊँगी कि कैसे बना। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन दिया है। बुनते हुए हम लगभग लास्ट तक आ गए हैं। लास्ट में भी दिखा दे रही हूँ क्योंकि कुछ लोग लास्ट में ही थोड़ा सा गलत कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से ये वाली जो चेन है ये छोड़ देते हैं, तो हमें ये वाली छोड़नी नहीं है, ये हमने बुन दिया। अगर आप यहाँ पे गिनेंगे, यहाँ पे अगर आप इसे गिनेंगे तो आपकी ये टोटल इकतीस डबल क्रोशिया आएगी। और यहाँ पे सॉरी इकतीस नहीं, सो हमने बत्तीस बनाई थी, तो जितनी आपकी यहाँ नीचे रहेगी उतनी ही आपकी ऊपर भी आ जाएगी। ये दो चेन को हम एक डबल क्रोशिया मानते हुए गिनेंगे। तो इस तरह से आप एक बार कंफर्म भी कर सकते हैं कि आपका एकदम अच्छे से बन रहा है कि नहीं। अब देखिए हम इसे इस तरह से टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने दो चेन बनाई, इसे ऐसे किया और फ़र्स्ट चेन में हमने डाला, देखिए तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ हमने उतार दिया। इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। इसी तरह अब हम यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये भी हमारी उतनी ही आएगी जितनी हमारी नीचे रो में है। तो चलिए मैं बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया भी बुनती है। बुनते हुए हम यहाँ पे एंड तक आ गए हैं। तो यहाँ हमने ये इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाई और ये लास्ट वाले में भी बना दी। यहाँ पे हमारी टोटल बत्तीस डबल क्रोशिया है। अब इन्हें हमें अपना पांच भाग में डिवाइड कर देना है, जिसमें से पाँच, जिसमें से देखिए पांच भाग में हमारा कैसे कैसे डिवाइड होगा। ये मैंने एक साइज का भी किया हुआ है। यहाँ पे अभी देखिए हमें छः छः आठ छः छः मैंने लिखा है। अब बस अब जब बुनूंगी तो आप समझिएगा अभी कैसे इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद देखिए एक और दो, दो चेन बना लीजिए, हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। हमने इस तरह से किया, फर्स्ट चेन में डाला, ये देखिए ये हमारी दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। फिर हमें यहाँ पे अपने अगले चेन में बनाना है, ये हमारी तीसरी डबल क्रोशिया हो गई। फिर अगले चेन में चौथी डबल क्रोशिया, फिर अगले चेन में पांचवी, अगले चेन में छठी। टोटल ये देखिए हमारी छः डबल क्रोशिया हो गई। अब हमें यहाँ पे चेन बनानी है। देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः, हमने यहाँ पे छः चेन बनाई। और यहाँ पे देखें एक दो तीन चार पाँच छः, छः हम डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और सातवें में हम इस तरह से करके ये देखें डाल के और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारा छः और छः का हो गया है। बीच में हमें टोटल आठ डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये देखें इस तरह से हमने ये दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। सभी चेन में एक एक बार ही बनाना है। ये हमारी तीसरी डबल क्रोशिया हो गई। ये देखिए हमारी ये चौथी डबल क्रोशिया हो गई।
एकदम सिंपल और आसान तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये हमारी पांचवी डबल क्रोशिया हो गई, ये छठी डबल क्रोशिया हो गई, ये देखिए सात और ये हमारी लास्ट आठ। बीच में हमें आठ डबल क्रोशिया बनानी थी। फिर हम यहाँ पे देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चेन बनाएंगे। इसे इस तरह से एक बार लपेट लीजिए। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चेन छोड़ने के बाद इधर हमारे पास छः चेन ही बचेगी, तो उसमें हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। आप देखिए बहुत ईजी, हमारी एक डबल क्रोशिया हो गई, दो हो गई, ये हमारी तीन हो गई, ये चार हो गई, ये पांचवी हमारी, और ये लास्ट वाली भी हमारी एक चेन बची है। तो ये देखिए ये हमारी टोटल छः डबल क्रोशिया हो गई। अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, छः इधर, छः इधर, बीच में आठ और छः छः हमने अपनी स्लीव के लिए छोड़ दिया है। अब देखिए नेक्स्ट रो हमें कैसे बुननी है। यहाँ पे इसे टर्न करेंगे और ये हमने एक और दो, दो चेन बनाई। अब यहाँ पे आपको ये देखिए ये इस तरह से डबल क्रोशिया बुननी है। ये हमारी देखिए ये दो हो गई है पहले चेन में बनाने के बाद, फिर ये हमारी तीन हो गई, ये हमारी चार हो गई, ये हमारी पाँच हो गई और ये हमारी छः हो गई। इधर की हमारी छः हो गई है। अब बा-, बीच की छः हमें इसमें बनानी है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना, ये नहीं कि आप इसमें डाल के बुन दें, नहीं, आपको यहीं पे बनानी है छः। ये एक, ये देखिए दो, चेन में डालेंगे नहीं, ऐसे डायरेक्ट अंदर हमें होल में डालना है। ये तीन, तीन हमने अभी तक बनाया है, ये हमारा चार, ये देखिए ये हमारा पाँच और ये हमारा लास्ट छः, छः हमने बना दिया। अब हमें यहाँ पे छः बनाना है, सॉरी आठ बनाना है इसमें हमें। तो देखिए यहाँ पे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठों में हमें बना देना है। ये नहीं कि आप यहाँ से स्टार्ट करें, जब बीच वाला बुनेंगे तो हम आगे से ही स्टार्ट करेंगे। तो ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये हमारा तीन हो गया। एकदम इजी है गाइस, एकदम सिंपल, सीधा सीधा आपको बुन देना है। ये देखिए ये हमारा चार हो गया, यहाँ पे ये हमारा पांचवा हो गया, ये हमारा छः हो गया, ये सात हो गया। ये देखिए बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। और ये हमारा चेन में आठ हो गया। जितना आपने अपनी चेन में बनाया होगा उतना आपको अपनी चेन में बनाना है, और जितना यहाँ चेन बनी हुई है उतना आपको होल में बना लेना है। तो यहाँ पे हमारी छः चेन है, तो मैं यहाँ पे देखिए छः अपने होल में बना रही हूँ। पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये हमारा पांचवा और ये लास्ट हमारा छठा। हमने यहाँ पे छः अपने होल में बना दिया। फिर इस तरह से कर लेते हैं। अब देखिए अगर आप गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच ही यहाँ पे आपको दिख रही है। तो हमें अपनी ये वाली जो डबल क्रोशिया है इसके इधर से ही एक स्टार्ट करना है, तो ही आपका यहाँ पे छः होगा। तो ये हमने यहाँ से ही स्टार्ट कर दिया है। देखें इस तरह से बहुत इजी है, बहुत ही आसानी से। दो देखिए हमारा बन गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, ये पाँच और ये हमारा लास्ट छः। हमने यहाँ पे छः बना दिया। यहाँ पे हमारी जो चोली है वो अब कंप्लीट हो गई है। बट आप किसी भी साइज की चोली बनाइए, या आप जीरो साइज की बनाइए या आप बड़े से बड़े साइज की बनाइए, आपकी जो ही चोली कंप्लीट होगी आपको यहाँ पे एक बार सिंगल क्रोशिया की रो जरूर बनानी है। तो ये जो सिंगल क्रोशिया मैं बना रही हूँ ये मुझे सभी साइज में बनाना है, इसलिए मैं अपने मेजरमेंट में इसे ऐड नहीं करूँगी जब मैं आपको सभी साइज के लिए बताऊंगी, क्योंकि आपको सभी साइज में बनाना है। तो इस तरह से देखिए सभी में हमें एक एक बार ऐसे सिंगल क्रोशिया बना देनी है, सभी चेन में सिंपली एक एक बार। तो चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा इतना काम हो गया है, हमने सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बना दी है। अब अगर आप देखेंगे तो हमने देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच रो बनाई है। सिंगल क्रोशिया वाली नहीं गिनी हूँ क्योंकि ये हमें सभी साइज में बनानी है। तो यहाँ पे हमने टोटल पाँच रो बुन ली है। अब मैं आपको बताती हूँ, ये देखें पहली दूसरी हमारी डबल क्रोशिया की रो थी और तीसरी वाली हमारी हाफ डबल क्रोशिया की रो थी। तो इधर हमारी दो और ये आधा ढाई हो गई और इधर हमारी दोनों डबल क्रोशिया की रो थी। तो मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। चलिए पहले मैं ये आपको ऊपर का बताऊंगी फिर ये नीचे का। जैसे कि अगर आप एक नंबर जीरो साइज में देखेंगे तो आपकी एक ही रो बनेगी, ऊपर वाली एक रो बनेगी। मैंने यहाँ पे आपको फंदे देखिए अभी नहीं बताए, चलिए पहले फंदे ही बताती हूँ फिर आपको ये रोज भी समझाऊंगी। तो यहाँ पे आपको जीरो साइज में टोटल बारह डबल क्रोशिया बनानी है। एक नंबर में सोलह, दो नंबर में बीस, तीन नंबर में चौबीस, चार नंबर में अट्ठाईस, पाँच नंबर में बत्तीस, छः नंबर में छत्तीस, सात नंबर में चालीस, आठ नंबर में छियालीस, नौ नंबर में बावन और दस नंबर में आपको अट्ठावन। इतने इतने आपको डबल क्रोशियाज बनानी है। अब इतनी डबल क्रोशिया हम सभी साइज में कितनी कितनी रो बुनेंगे पहले वो देखते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगी कि किस किस उसमें आपको डिवाइड करके अपनी स्लीव बनानी है। तो सबसे पहले तो हम जीरो साइज के लिए एक रो ये ऊपर की रहेगी और दूसरी रो में ही हम अपनी स्लीव बना लेंगे। टोटल दो ही रो बनेगी, ये तीसरी वाली हाँ ये जो हमारी सिंगल क्रोशे की, ये तो आपकी सभी साइज़ में रहेगी ही। तो आपकी ये ज़ीरो साइज़ में सिर्फ़ दो रो बनेगी, एक रो आप ये वाली बनाएँगे और इसके बाद ही जो जस्ट इसके बाद ही आएगी तो ये अपनी स्लीव वाली रो बना लेंगे। तो अभी फंदे को बताती हूँ कितने कितने बुनने हैं। उसके बाद एक नंबर में आएँगे तो आपको दो रो ऊपर बनानी होगी जो कि आपकी पहली रो डबल क्रोशे की और दूसरी हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी और तीसरी रो से हमारी स्लीव स्टार्ट होगी, इसी रो में ये खत्म भी होगा क्योंकि एक ही रो बनानी है। दो नंबर के लिए आएँगे तो दो रो हमारी ऊपर रहेगी और एक रो नीचे, दोनों हमारे डबल क्रोशे के ऊपर और एक रो डबल क्रोशे की नीचे रहेगी और ये जो हमारी दूसरी के बाद तीसरी रो बनेगी इसी में स्लीव बन जाएगी। तीन नंबर में आएँगे तो दो रो हमारी ऊपर रहेगी और इस दो रो के बाद हमारी स्लीव बनेगी। तो नीचे हमारी जो है वो ये देखिए 1.5 मैंने लिखा है। 1.5 मीन्स एक रो हमारी डबल क्रोशे की और दूसरी हाफ़ डबल क्रोशे की। टोटल तीन नंबर में चार रो बननी है, पहली दूसरी डबल क्रोशे की और तीसरी चौथी हमारी हाफ़ डबल क्रोशे की। तो देखिए जहाँ जहाँ मैंने डैश वाला मार्क किया हुआ है इसी के बाद जब हमारे बनेंगी तो वो हमारी स्लीव वहीं बन जाएगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। अब चार नंबर में आते हैं तो जैसे हमने यहाँ पे बनाया है सेम सब कुछ हमारा वैसे ही रहेगा। यहाँ पे एक दो तीन, तीन रो हमने बुनी है, दो रो हमारी डबल क्रोशे की, एक रो हमारी हाफ़ डबल क्रोशे की, चार नंबर में भी हमें बुननी है। और इसके बाद हमें यहाँ पे दो रो बुननी है जो कि हमारी एक डबल क्रोशे की और एक हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। यहाँ पे हमने दोनों डबल क्रोशे की रो बनाई है, बट चार नंबर में हमारी ये एक रो डबल क्रोशे की और दूसरी हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। तो इस तरह से आप इसे चार नंबर में बना लें। पाँच नंबर में ढाई इधर मैंने लिखा है और दो इधर, ढाई इधर मीन्स दो रो हमारे डबल क्रोशे की और एक हाफ़ डबल क्रोशे की ऊपर की साइड, और जब ये अलग होगा तो मैंने दो रो लिखी है जो कि एक और ये दो हो गई हमारी। अब छः नंबर में आते हैं तो छः नंबर में हमें तीन रो डबल क्रोशे के ऊपर बुननी है। अब छः नंबर से देखिए सारी डबल क्रोशे की ही रो है, कहीं हाफ़ डबल क्रोशा नहीं है। तो छः नंबर में हमारी तीन रो जो है वो डबल क्रोशे की रहेगी और उसके बाद हमारी दो रो हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। सात नंबर में हमारी चार रो जो है वो डबल क्रोशे की रहेगी। और ये देखिए मुझे टू पॉइंट फाइव लिखना था, मैं एक बार रफ वर्क करती हूँ फिर मैं इस पर करती हूँ क्योंकि सभी साइज के कान्हा जी को नापना होता है। उसके बाद हम लिखते हैं इस पर मेजरमेंट जिससे सब सही आए। और ये देखिए सात नंबर के कान्हा जी में चार रो हमारी ऊपर रहेगी, पांचवी रो में हमारी स्लीव बनेगी और देखिए चार रो ऊपर रहेगी डबल क्रोशे की। उसके बाद ये हमने 2.5 लिखा है, मीन्स हमारी दो रो डबल क्रोशे की और एक रो हाफ डबल क्रोशे की नीचे की साइड रहेगी। आठ नंबर में हमारी पांच रो डबल क्रोशे की ऊपर और तीन रो जो है हमारी डबल क्रोशे की नीचे रहेगी। नौ नंबर में छह रो डबल क्रोशे के ऊपर और तीन रो जो है वो हमारी डबल क्रोशे के नीचे रहेगी। दस नंबर में सात रो हमारी ऊपर रहेगी डबल क्रोशे की और तीन रो जो है वो हमारी नीचे रहेगी डबल क्रोशे की। इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। तो ये इतना हमने आपको बताया। अब चलिए आपको ये वाला हिस्सा बताती हूँ जो हमने डिवाइड किया है।
ये इतनी इतनी स्टार्टिंग वाली रो आपको बुननी है, जहाँ से डैश लगाया है यहीं से आपका ये अलग होना स्टार्ट होगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए ये बत्तीस अपनी डबल क्रोशिया बनाई थी, छः छः आठ छः छः मैंने लिखा है। हमने पहले क्या किया, यहाँ पे छः डबल क्रोशिया बनाई जो कि मैंने यहाँ छः लिखा है। फिर हमने यहाँ छः चैन बनाई जो कि अगला छः है हमारा। फिर बीच में हमने आठ डबल क्रोशिया बनाई जो हमारा बीच में आठ लिखा हुआ है। फिर हमने छः का गैप दिया जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। और फिर लास्ट में हमने छः डबल क्रोशिया बना ली जो कि हमारी इधर बनी हुई है। तो आप देख सकते हैं छः छः आठ छः और छः, इस तरह से हमारी ये कंप्लीट हुई है। अब सभी साइज में आपको देखिए हमें क्या करना है, जीरो साइज में हमें तीन डबल क्रोशिया बनानी है, एक चैन का गैप लेना है, फिर बीच में चार डबल क्रोशिया, फिर एक चैन का गैप, फिर भी उसके बाद हमारी तीन डबल क्रोशिया। एक नंबर में तीन डबल क्रोशिया, दो चैन का गैप, फिर छह डबल क्रोशिया, फिर दो चैन का गैप, फिर तीन डबल क्रोशिया। दो नंबर में चार डबल क्रोशिया, तीन चैन का गैप, फिर छह डबल क्रोशिया, तीन चैन का गैप, फिर चार डबल क्रोशिया। तीन नंबर में पाँच डबल क्रोशिया, चार चैन का गैप, फिर छह डबल क्रोशिया, चार चैन का गैप, फिर पाँच डबल क्रोशिया। चार नंबर में पाँच डबल क्रोशिया, छः चैन का गैप, सॉरी चार नंबर में देखिए पाँच डबल क्रोशिया, पाँच चैन का गैप, फिर आठ डबल क्रोशिया, फिर पाँच चैन का गैप और फिर पाँच डबल क्रोशिया। पाँच नंबर में छः डबल क्रोशिया, ये देखें छः डबल क्रोशिया, फिर छः चैन का गैप, फिर आठ डबल क्रोशिया, फिर छः चैन का गैप, फिर यहाँ छः डबल क्रोशिया। ये देखिए लिखा है छः छः आठ छः छः। और छः नंबर में सात डबल क्रोशिया, छः चैन का गैप, फिर दस डबल क्रोशिया, फिर छः चैन का गैप, फिर सात डबल क्रोशिया। सात नंबर में आठ डबल क्रोशिया, सात चैन का गैप, फिर दस डबल क्रोशिया, सात चैन का गैप, फिर आठ डबल क्रोशिया। आठ नंबर में नौ डबल क्रोशिया, आठ चैन का गैप, बारह डबल क्रोशिया, आठ चैन का गैप, फिर नौ डबल क्रोशिया। नौ नंबर में नौ डबल क्रोशिया, नौ चैन का गैप, सोलह डबल क्रोशिया, नौ चैन का गैप, फिर सोलह डबल, फिर हमारी नौ डबल क्रोशिया। अभी मैं ऐसे इसे एकदम पास से दिखा दूंगी तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और देखिए दस नंबर में सबसे पहले दस डबल क्रोशिया, नौ चैन का गैप, फिर बीस डबल क्रोशिया, नौ चैन का गैप, फिर दस डबल क्रोशिया। अब यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये देखिए मैंने अगर कहीं गलती से थोड़ा सा गलत बोल दिया हो, ये मैंने जो नंबर्स लिखे हैं तो यहाँ पे मैंने एकदम सही सही लिखा हुआ है सब कुछ। ये देखिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब यहाँ से हमारा जो है घेर स्टार्ट होगा। सभी साइज के लिए मैंने चोली आपको बता दी है। तो घेर के लिए अब हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे। ये हमने अपना येलो कलर ले लिया, यहाँ पे इस तरह से इसे लगाएंगे और यहाँ से वाइट वाले को थोड़ा सा टाइट कर देंगे। अब टाइट करने के बाद देखें इस तरह से हमने एक दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमने फर्स्ट चेन में डाला डबल क्रोशिया बुंदी, फिर हमने यहाँ पे सेम चेन में डाला डबल क्रोशिया बुंदी। और फिर अगली चेन में दो बार बनाएंगे। इस तरह हमें यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, चाहे आप इसे जिस भी साइज के लिए बना रहे हो, सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया हमारी रहेगी। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे बनाती हूँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी फ़र्स्ट रो जो है वो कंप्लीट कर दी है। अब क्या करेंगे, लास्ट में यहाँ पे देखिए इस तरह से एक चेन बनाएँगे और थोड़ा सा लंबा करके छोड़ देंगे, क्योंकि अब हमें इधर वाइट कलर से बुनना है। हम दोनों अपना एक एक बार लगाएँगे दोनों कलर। देखिए इस तरह से निकाला, एक, दो दो चेन बनाई। अब यहाँ पहली चेन में देखिए हमारा दो बार हो गया। जो हम दो चेन बनाते हैं ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। अब इसके बाद हमने अगली चेन में एक बार और उसके बाद वाली चेन में भी एक बार बनाना है। दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन जब आएगी तो इसमें फिर हम दो बार बना लेंगे। देखिए ये इस तरह से तीसरी में हमने दो बार बुन लिया। आपको सभी साइज़ में ऐसे करना है, कोई चेंज नहीं होगा। सभी साइज़ में सिंपल इसी तरह से आपको बुनते चले जाना है। फिर देखें अगले दो चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएँगे, ये एक और ये एक, और फिर इसके बाद जो चेन आई है इसमें हम दो बार बुन लेंगे, ये एक और ये दो। दो चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए अपना ये दो कंप्लीट करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना इसे बुन दिया है, लास्ट का रह गया है, आपको दिखा देती हूँ, नहीं तो कुछ लोग कंफ्यूज होंगे। देखिए पहले चेन में एक बार बन गया, दूसरी चेन में एक बार और ये तीसरी चेन में दो बार। ये एक बार हमने डबल क्रोशिया बनाई और यहीं सेम चेन में एक और बार बना दी। अब देखिए ये हमारी लास्ट चेन है। हमें क्या करना है, ये जो हमने ऊन अपना छोड़ा हुआ था इसे हम देखें इसके बीच में डालेंगे। इस तरह से अपने हुक को इसके बीच में डालना है। आप चाहें तो देखिए इसे इस तरह से ऐसे फैला के यहाँ पे रख सकते हैं। ये देखिए ऐसे। अब अगर मैं डालूँगी तो इसके बीच में ही आएगा। देखिए ऐसे करना है और ये देखिए इसके बीच में हमें ऐसे करके अब अपने चेन में डालना है और डाल के ये डबल क्रोशिया बुन देनी है। यहाँ पे बुनते ही अगर हम अब इसे खींचते हैं तो देखिए बीच से हमने डाल के बुन दिया है तो यहाँ पे ये हमारा लॉक हो जाएगा ये इस तरह से। अब बस इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद यहाँ से पहले येलो कलर अपना निकाल लेते हैं और इसे हम इस तरह से टर्न करते हैं। टर्न करने के बाद देखिए एक और दो, दो चेन बनाई। अब ये हमने पहली चेन में अपना एक बार, दूसरी चेन में भी एक बार, तीसरी में भी एक बार और जो हमारी चौथी चेन आएगी इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखें एक और यहीं सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से हम अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे, तीन चेन में एक एक बार और चौथी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए हमारे यहाँ पे ये जो रो है वो कंप्लीट हो गई है, थोड़ा सा ही बाकी है तो लास्ट का भी आपको दिखा देती हूँ। ये इस तरह से देखें ये कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हम एक चेन बनाएँगे थोड़ा सा लंबा करके और छोड़ देंगे। लंबा इसलिए करना होता है जिससे कभी अगर ये आपका ऊन खींचता है बुनते वक्त तो ये खुले ना। अब फिर हम इधर से अपना शुरू करेंगे बुनना वाइट कलर से। बस अब सिंपल है, ऐसे ही करके हमें यहाँ पे फंदे बढ़ाते चले जाने हैं। ये देखें इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई, यहीं सेम चेन में एक बार डबल क्रोशिया बना देंगे। अब देखिए ये एक चेन में हमने एक बार, दूसरी चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, और तीसरी चेन में एक बार डबल क्रोशिया, चौथी चेन में भी एक बार। अब जो पांचवी चेन आएगी उसमें हम दो बार बनाएंगे। ऐसे ही करके ये एक एक बढ़ता जाएगा। जब अगली रो आएगी तो छठी चेन में हमारा दो बार होगा, फिर अगली आएगी तो सातवीं चेन में। तो चलिए अब मैं इसे ये वाली रो कंप्लीट करती हूँ, फिर अगली रो में भी बताऊंगी आपको, दो चार रो दिखा दूंगी जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखिए हमारी ये वाली रो भी कंप्लीट होने वाली है। अब हम यहाँ पे अपने इस ऊन को थोड़ा सा ऐसे फैला लेते हैं जिसे हम इसमें बना लें। देखिए इस तरह से करना है और यहाँ इसके बीच से हमने चेन में डाला और डाल के बुन दिया। बहुत इजी है। अब इसे आप खींचेंगे तो आपका सेट हो जाएगा। वाइट वाले को आप नीचे करेंगे और ये हमने इसे निकाल लिया। अब मैं यहाँ पे वाइट वाले को कट कर रही हूँ क्योंकि अब हमें अपने येलो वाले कलर से ही, ये ऑरेंज टाइप में है, थोड़ा सा पूरा येलो नहीं है, इसे से हम पूरा बुन लेंगे। तो देखिए दो चेन बनाई और हमने यहाँ पे अब पांच चेन में एक एक बार बनाना है और छठी में दो बार। हमने एक चेन में एक बार बना दिया, दूसरी चेन में भी एक बार, तीसरी चेन में भी एक बार, ये देखें चौथी चेन में भी एक बार हो गया, पांचवी चेन में भी ये हमारा एक बार हो गया। और अब जो ये छठी चेन आई है इसमें हम दो बार बुनेंगे डबल क्रोशिया, ये एक और ये दो। इसी तरह से अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करनी है, पांच चेन में एक एक बार और छठी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए ये हमारी रो जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब यही वाली मैं रो और बनाऊंगी, मुझे बहुत बड़ा फ्रिल नहीं चाहिए, छोटा फ्रिल ही चाहिए। तो यहाँ पे हमने दो चेन बनाई और मैं डबल ऊन इसलिए यूज़ करती हूँ कि ये वाला ऊन जो होता है बहुत अच्छा होता है बट बहुत पतला होता है, इसमें बिल्कुल रेसे नहीं आते हैं। आप कितना भी पहनाइए कान्हा जी को इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं आएंगे, इसलिए मैं ये डबल ऊन यूज़ करती हूँ यहाँ पे। और पतला होता है इसलिए डबल कर लेती हूँ इसे। ये देखें ये इस तरह से ये हमने एक चेन में एक बार बना लिया, दूसरी चेन में भी एक बार, तीसरी चेन में भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई, चौथी चेन में भी एक बार, पांचवी चेन में भी एक बार, छठी चेन में भी एक बार, और अब सातवीं जो चेन आएगी उसमें हम दो बार बनाएंगे। तो ये देखिए ये सातवीं है, इसमें हमने ये एक और ये सेम चेन में दो बार बना दिया। ये देखें इस तरह से हमने इसे बुन दिया है। एक दो तीन चार पाँच छः, छठी रो हमारी आई है तो छः फंदे हमने एक एक करके बुने और सातवें फंदे हमने दो बार बुन लिए। ऐसे ये बढ़ता जाएगा। अगली रो जब आएगी तो आपको आठ सात चेन में एक एक बार और आठवीं चेन में दो बार बनाना है। फिर उसके बाद जो आएगी तो आपको आठ चेन में एक एक बार और नौवीं चेन में दो बार बनाना है। इस तरह से आप इसे काफ़ी लंबा कर सकते हैं, जितना चाहें उतना। तो चलिए मैं यही वाली रो इसकी बुन के कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है।
ये देखिए हम, हमारा यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है। हमने यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, टोटल छः रो बनाई हुई है। तो आप सभी साइज़ में देख लें कितनी कितनी रो बनानी है। ज़ीरो साइज़ में हमें तीन रो बनानी है, एक नंबर में भी तीन रो, दो और तीन नंबर में चार चार रो, चार नंबर में पाँच रो, पाँच और छः नंबर में छः छः रो, जैसे हमने यहाँ पे बनाया है। सात नंबर में आपको सात रो बनानी है, आठ नंबर में आठ, नौ नंबर में दस और दस नंबर के काना के लिए आपको बारह रो बुननी है। अब हमने यहाँ पे कैप के लिए फंदे डाल दिए हैं, सिंपल सी चेन बनाई है। यहाँ पे टोटल मैंने सत्ताईस चेन बनाई है। अभी आपको सभी साइज़ के लिए बता दूँगी कि कितनी कितनी चेन बनानी है। सत्ताईस चेन बनाने के बाद हम इसे इस तरह से करेंगे और यहाँ पे देखिए एक, दो और ये जो हमारी तीसरी चेन है हम इसमें डालेंगे। दो चेन छोड़ दिया, तीसरी चेन में हमने डाल देखिए तीन फंदे हैं तो दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार, फिर हमने इस तरह से किया और यहाँ अगले चेन में डालेंगे। ये देखिए तीन फंदे हैं तो दो फंदे से एक साथ और दो फंदे से एक साथ इस तरह से। फिर यहाँ पे अगली चेन में डाला, देखिए दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। इसी तरह हम सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये अपनी फ़र्स्ट रो जो है डबल क्रोशिया की बुन ली है। सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लिया। यहाँ पे आपको कुछ घटाना बढ़ाना नहीं है। ये देखिए इस तरह से हमें दो चेन बनाई फिर से और यहाँ हम देखिए ऐसे करके फ़र्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाया। सभी चेन में एक एक बार ही हमें बनाना है। ये देखिए इस तरह से ये आपका पूरा लंबा होता चला जाएगा। तो ऐसे ही करके मैं यहाँ पे अपनी आगे की रोज़ भी बुन लूँगी। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना बुन लिया। हमने चार रो बुनी है जिसमें से एक, दो, तीन, तीन रो हमने डबल क्रोशे की और एक रो हमने हाफ़ डबल क्रोशे की बुनी है। अब यहाँ पे ये वाली जो मैं बुनने जा रही हूँ ये सभी साइज़ में आपको बनानी है, किसी भी साइज़ में बनाइए। ये देखिए यहाँ पे जो चेन दिख रही है इसमें हमने डाला, फंदे को निकाल लिया और इस तरह से ऐसे निकालना है। ये देखिए इसे बुनाई नहीं होगी आपकी बिल्कुल, बस यहाँ पे ऐसे आपकी एक एक ये चेन चलती चली आएगी। ये इस तरह से हमें क्या करना है, देखिए ये चेन में डालना है, पीछे से हमने ऊन को निकाला, अब इसी ऊन को यहाँ से इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए आपको फिर से दिखाती हूँ, अगली चेन में डाला, पीछे से ऊन को निकाला, अब इसी ऊन को हम यहाँ से निकाल देंगे। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसके बाद जो आपकी फ्रिल बनाएँगे वो काफ़ी फैल जाएगी और देखने में बहुत बेकार लगेगी, तो आपकी कैप नहीं बन पाएगी। तो यही करना ज़रूरी है। अगर आपको अच्छी सी पूरी गोल सी एकदम कैप चाहिए तो इस तरह से हमें चेन बनाना ज़रूरी है। तो चलिए मैं बना के नॉट लगा के कट करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा यहाँ पे हो गया है, यहाँ से हमने नॉट लगा के कट कर दिया है। अब हमें यहाँ पे अपनी जो फ्रिल है वो बना लेनी है। बहुत ईजी है बनाना। हम यहाँ से अपना वाइट कलर का ऊन ले लेंगे।
और ये देखें यहाँ पे हमने अपनी फ़र्स्ट चेन में डाला। ये जो आपको यहाँ डबल क्रोशियाज दिख रही हैं, इसी सब में हम यहाँ यहाँ डाल के और बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे हमने डाल दिया और ये उनको निकालेंगे या पीछे से। ये हमने एक, दो, तीन तीन चेन हमने स्टार्टिंग में बनाई है। अब इस तरह से करना है और यहाँ फ़र्स्ट में ही डाल के डबल क्रोशिया बुन देनी है। फिर हमने ऐसे किया, अब अगली जो है चेन इसमें डाला और ये हमने देखें ये एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में हमने एक बार और डबल क्रोशिया बना दी। फिर देखें अगले वाले में डालेंगे और इसमें भी हम दो बार बनाएँगे, ये एक और ये यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से हम यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे और नॉट लगा के कट कर देंगे। ये देखिए हमारी कैप भी यहाँ पे रेडी हो गई। इस पर हमने बीच में एक हाफ़ कटी हुई मोती लगा दी है। अब अगर कैप के लिए मेजरमेंट आपको बताऊँ तो देखिए आपको मैंने यहाँ पे पाँच नंबर के लिए सत्ताईस फंदे डाले हैं। ज़ीरो साइज़ में आपको बारह फंदे डालने हैं, बारह चेन बनानी है। एक नंबर में पंद्रह, दो नंबर में अट्ठारह, तीन नंबर में इक्कीस, चार नंबर में चौबीस, पाँच नंबर में सत्ताईस, छः नंबर में तीस, सात नंबर में तैंतीस, आठ नंबर में छत्तीस, नौ नंबर में चालीस और दस नंबर में पैंतालीस। कितनी कितनी रो बुननी है आप देख लीजिए। ज़ीरो साइज़ में आपकी एक रो डबल क्रोशे की, दूसरी हाफ़ डबल क्रोशे की। एक नंबर में आपकी दोनों रो डबल क्रोशे की, दो नंबर में अभी आपकी दोनों रो डबल क्रोशे की, तीन नंबर में दो रो डबल क्रोशे की और एक हाफ़ डबल क्रोशे की। चार नंबर में तीन रो रहेगी, तीनों डबल क्रोशे की। पाँच नंबर में तीन रो डबल क्रोशे की, एक हाफ़ डबल क्रोशे की, इस तरह से। और सेम यही हमारा छः नंबर के लिए भी चलेगा, बस यहाँ फंदे हमारे बढ़ेंगे। ये सत्ताईस है तो ये तीस हो जाएगा। सात नंबर में हमारी चार रो चारों डबल क्रोशिया, आठ नंबर में पाँच रो पाँचों डबल क्रोशिया, नौ नंबर में हमारी छः रो छः डबल क्रोशिया और दस नंबर में हमारे सात रो सातों डबल क्रोशिया। अब आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैंने सारी मेजरमेंट आपको क्लियर कर दी है। अब हम इसे स्टिच करेंगे। किस तरह से सिलना है, यहाँ पे ऐसे हमें इसे डबल करना है। डबल करने के बाद मैंने यहाँ पे सुई में ऊन डाल लिया है, इसे सिल देंगे हम यहाँ पे। आप चाहें तो क्रोशिया हुक की हेल्प से भी सिल सकते हैं, आपको सुई वगैरह ढूँढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे ही इन दोनों को आप पकड़िए और डबल क्रोशिया हाफ हमारी जो सिंगल क्रोशिया होती है वो बना के इसे स्टिच कर दीजिए। दोनों को पकड़ते हुए बनाना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे हमने सिलने के बाद एक नॉट दे देनी है और नॉट देने के बाद ये ऊपर का वाला जो इसका हिस्सा है वो हम पूरा खींच के इकट्ठा कर देंगे तो ये हमारी कैप जो है बन जाएगी। सिंपल सी सीधी पट्टी की हेल्प मैंने आपको चोली बनाना बता दिया और ड्रेस भी। वीडियो के स्टार्टिंग में आपने देखा होगा चोली की हमारी फिटिंग इतनी गजब की आती है, बहुत ही अच्छी आती है, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं और अपने कान्हा जी को पहना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है।
तो इस तरह से हम यहाँ पे इसे पूरा सिल देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आप लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं बिल्कुल भी। आप वीडियोज़ पे जाके देखिएगा, मेरे इतना कम लाइक होता है, बट वीडियोस पे व्यू होते हैं बट लाइक नहीं होते हैं। तो अगर आप लोग देखते नहीं हैं तो व्यूज़ कहाँ से आते हैं इतने, बट व्यूज़ होते हैं लाइक नहीं होते हैं। आप लोग व्यू के अकॉर्डिंग लाइक भी किया करें। ये देखें, ये हमारा हो गया है। अब मैं इसे कट कर दूंगी और इसे हम सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से यहाँ से इसे कट करते हैं और इसे हम सीधा कर देते हैं, ये ऐसे करके। तो ये देखिए, ये हमारी कैप जो है वो रेडी हो गई है। यहाँ से हमारी फ्रिल भी अच्छी सी आ गई है। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अगर आप ड्रेस में देखेंगे तो मैंने देखिए ये इस पर भी मोती लगा दी है, ये दोनों साइड, और कैप भी हो गई। तो इस तरह से हमारा ये रेडी हो गया। चलिए अब कान्हा जी को पहनाती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने कान्हा जी को पहना दी है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको इसे बनाना बताया है। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।